सूर्य की ऊर्जा में उत्पन्न होती है प्रकारों की सामरिक ऊर्जा, जिसका उपयोग विद्युत ऊर्जा के रूप में होता है। विश्व में एक बार बारिश होती है। ये होता है क्योंकि पानी साइकिल में होता है जिसमें पानी जमा होता है, गर्मी से पानी गैस के रूप में बन जाता है और फिर बादलों के रूप में फिर से गिरता है। धरती की गतिशीलता के कारण दिन की लंबाई हर साल कई मिलीमीटर बढ़ती है। धरती की ऊर्जा के अधिकांश गर्मी के रूप में बच्चे की हवा में होती है, जो उसके आश्चर्यजनक तापमान को बनाए रखती है। सौरमंडल का सबसे गर्म स्थान नहीं सूर्य का केंद्र है, बल्कि सूर्य की बाहरी परत है, जिसका तापमान लगभग एक मिलियन डिग्री सेल्सियस है। प्रकाश की त्वरण धरती से निकली बातों तक पहुँचने में केवल आठ मिनट लगते हैं।